रिलीजियस OCD, जिसमें भगवान से डर लगता है, जिनको भगवान से डर लगता है, देवी देवताओं के या भगवान के प्रति बुरे सेक्सुअल या अग्रेसिव विचार आते हैं, मन्नत वाले विचार आते रहते हैं, उनको ये भी लगता है कि जो रामायण है, महाभारत है, वो असल में घटित हुई है, वो असली पात्र हैं। कई ऐसे भी होते हैं जिनको ये सीरियल है महाभारत रामायण, जो लॉकडाउन में अब भी, भी दूरदर्शन पर आ रहे हैं, वो भी लगता है कि वो असली के भगवान हैं। उन्होंने कल्पनाएं बनाई होती है भगवान की, उन सीरियल्स को देख करके, मूर्तियों को देख करके, महाभारत में जो हुआ उसे समझ करके, जो रामायण में जो हुआ उसे देख करके उन्होंने अपने ही माइंड में एक कल्पना बना ली है और उसी से वो डरते रहते हैं। और अत्यधिक डर जाना और उस डर को खारिज करने के लिए कोई कंपल्सन करना, कोई एक्शन करना, वो रिलीजियस OCD के अंतर्गत आता है। आज बात कर लेते हैं कि क्या रामायण और महाभारत असल में घटित हुई है। जो रामायण है, महाभारत है, ये ग्रंथ हैं, ऐतिहासिक ग्रंथ हैं। अब देखिए कि इतिहास में कभी ऐसा दौर आया था जब समाज के अंदर बहुत सारी कुरीतियां फैल गई थी। बात रामायण काल की करें तो उस समय एक ऐसा दौर था जब बाप बेटे का जो बेटे का रिश्ता है वो खराब होता जा रहा था, भाई भाई का रिश्ता खराब होता जा रहा था, एक जो सेवक और मालिक का रिश्ता है वो भी खराब होता जा रहा था। तो उस समय एक आदर्श करेक्टर की जरूरत थी। तो उस जमाने में राजा जो राम था उसको आदर्श करेक्टर के रूप में पेश किया गया था समाज को शिक्षा देने के लिए। और रामायण के अंदर बहुत सारी ऐसी बातें जोड़ी गई राम के साथ जिससे समाज को शिक्षा मिले, जो बाप बेटे का रिश्ता है वो पवित्र हो जाए, भाई भाई का रिश्ता पवित्र हो जाए और जो मालिक सेवक का रिश्ता है वो भी मजबूत हो जाए। इसलिए राम को आधार बना करके किसी भी राइटर ने अपनी बातों को कहा था और समाज को दिशा दी थी। वास्तव में इतिहास तो यही कहता है। आप ओरिजिनल रामायण पढ़िए, वाल्मीकि की जो ओरिजिनल रामायण है संस्कृत के अंदर, उसे पढ़ करके देखिए। ये तो बाद में राम को भगवान बना दिया गया था तुलसीदास के रामचरित्र चरित्र मानस ग्रंथ के कारण। और बात महाभारत काल की करें तो वो भी एक ऐसा दौर था जब धर्म नष्ट होता जा रहा था, अधर्म हावी होता जा रहा था। तो उस जमाने के जो बुद्धिमान इंसान Krishna, उसके माध्यम से समाज की एक अच्छी स्थापना करनी थी, एक समाज को अच्छा संदेश देना था, तो Krishna को आधार बनाया गया, महाभारत के युद्ध को आधार बनाया गया, कौरव पांडवों को आधार बनाया गया था। ये ऐतिहासिक घटनाओं का जोड़ है जो समाज को दिशा देने के लिए रचा गया था, लिखा गया था। वास्तव में ऐसा हुआ या नहीं हुआ इसके पीछे मत जाइए। जो रामायण से संदेश मिलता है उस संदेश को पकड़ लीजिए।
Mahabharata से जो संदेश मिलता है उसको पकड़ लीजिए। गलती कहाँ हुई कि उस संदेश को तो पकड़ा नहीं, उन पात्रों को पकड़ के बैठ गए। लोगों ने राम की फिलोसफी को तो माना नहीं। राम थे मर्यादा पुरुषोत्तम राम की प्राण जाई पर वचन न जाई। वो कहते हैं ना, राम रामायण में एक अद्भुत बात आती है कि रघुकुल री, कुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। ये रामायण की बात है। राम एक आदर्श मर्यादा पुरुषोत्तम इंसान है। Krishna इसके उलट है। Krishna तो धर्म विजय के लिए या जीत के लिए, प्राण बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। महाभारत में कितने झूठ बोले थे। समय समय की मांग है। महाभारत अलग समय की मांग है, रामायण अलग समय की मांग है। तो बुद्धिमान इंसान हमेशा इससे शिक्षा लेते हैं। इन उपदेशों जो इनमें रहस्य छुपे हुए हैं उनको जीवन में अप्लाई करते हैं और बाकी डरने वाले डरते रहते हैं, पूजने वाले पूजते रहते हैं, बिजनेस बनाने वाले राम को बिजनेस बना लेते हैं, रामायण को बिजनेस बना लेते हैं, Krishna को बिजनेस बना लेते हैं। बेचने के लिए ये सभी पात्र बहुत अच्छे हैं। तो रिलीजियस OCD वालों को डरने की जरूरत नहीं है। अगर वो इतिहास पर नजर डालें या भगवान के इतिहास को देखें, महाभारत के इतिहास को देखें, रामायण के इतिहास को देखें, तो भगवान से डरने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि भगवान ऐसा कुछ था ही नहीं। ये तो किसी इंसान के अंदर शक्तियों का समावेश किया गया था दूसरों, दूसरे धर्म से अपने धर्म को बेस्ट साबित करने के लिए। अब देखिए कि दो धर्मों में आपस में खिंचातानी होती है, तो पुजारी जमात जमात या जो अन्य विद्वान या जो पंडित मौलवी है, उन्होंने अपने धर्म को बेस्ट करने के लिए उसमें शक्तियों का, चमत्कारों का समावेश किया। बातें बहुत सारी हैं, अगर आप इतिहास के पन्नों में जाएं तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि रिलीजियस OCD वालों के लिए इसमें एक ज़रूर टिप्स मिला होगा कि वो रामायण या महाभारत को जीवन में अप्लाई करें, उनके उपदेशों को पालन करें, उन पात्रों को पकड़ के ना बैठ जाएं। फिर भी आपको लगता है कि बात बनी नहीं तो आप online offline psycho guru team से बात कर सकते हैं और अपनी रिलीजियस OCD से हमेशा के लिए मुक्ति पा सकते हैं। आप Psycho Guru rajenderjodhpuria पर जो अद्भुत बड़े-बड़े वीडियोज पड़े हुए हैं उनको देखते हैं और Rajender Jodhpuria वेबसाइट को भी विजिट करते हैं। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से आभारी हूँ।